Love Senior के पिछले एपिसोड में हमने देखा गियो प्लॉय को रिजेक्ट करती है और वो मनाओ को I love you कहती है। ये कन्फेशन और उनकी केस वारांग देख लेती है और वो उन्हें टेरेस पे फंसा के जाती है। वो दरवाज़ा खोलने का ट्राई करते हैं, उन्हें पता चलता है कि वो वहाँ पे ट्रैप्ड है। मनाओ कहती है ये बिल्डिंग तो अब सुबह साढ़े सात बजे खुलेगी, अभी दो बजे हैं, हमें कुछ घंटे वेट करना होगा, तो टाइम पास करने के लिए हम क्या करें? गियो कंप्लेन करती हैं, तुम्हें पता है ये सारी एक्टिविटीज़ के बाद आज पहली बार मुझे शांति से सोने मिलने वाला था, आज मैं फाइनली आराम कर पाती। मनाओ कहती है अपसेट मत हो, इसे हमारा हनीमून ही सोच लो, वैसे भी लोग हनीमून तो रात को ही करते हैं ना। गियो कहती है बस बहुत हुआ। वो अपने पॉकेट में से फ्लावर्स निकालती है, अरे ये भी सूख रहे हैं, ये मैं तुम्हारे लिए लाई थी, कल मैं दूसरा लाऊंगी। फ्रेशी कॉन्टेस्ट में तुमने इतनी मेहनत की ना, उसके लिए तुम्हें कॉन्ग्रेचुलेट करने के लिए। मनाओ कहती है कोई ज़रूरत नहीं है, ये मेरे लिए काफ़ी है, ये तुमने प्लांट किए थे, ये कोई और बुके जैसे नहीं लगते, thank you. गियो कहती है तुम्हें कैसे पता कि मैंने प्लांट किए थे? मनाओ कहती है तुम मुझ पर गुस्सा मत करना। गियो कहती है बताओ मुझे, फिर मैं बताऊंगी कि मैं गुस्सा होंगी या नहीं। मनाओ कहती है जब तुमने कहा था कि तुम मुझे मिलने आओगी स्टेज पे जाने से पहले, पर तुम नहीं आई, तो मैं यहाँ तुम्हें ढूंढने आई थी और मैंने तुम्हें पीपलॉय के साथ देखा। गियो पूछती है तुम भी पीपलॉय को जानती हो? मनाओ कहती है थोड़ा सा। गियो पूछती है तो तुम्हें जानना नहीं था कि क्या हुआ? मनाओ पूछती है क्या मुझे हक है? अगर मैं कभी जेलस होती हूँ तो क्या तुम हैंडल कर सकती हो? मुझे तुम्हारे लिए फीलिंग्स है, सच में। I love you गियो। हम जितना साथ में होते हैं उतनी मैं कॉन्फिडेंट हूँ और मैं ये रिलेशनशिप क्लियर रखना चाहती हूँ। मैं ये कंफर्म करना चाहती हूँ कि ये सिर्फ एक वन साइडेड लव नहीं है, तो मैं सिर्फ ये एक बार ही पूछूंगी और फिर कभी नहीं। क्या तुम मेरी गर्लफ्रेंड बनोगी? प्लीज़ अब से मुझे तुम्हारा ध्यान रखने दो। गियो कहती है I love you, पर अभी मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड नहीं बन सकती। मैं हेड सीनियर हूँ और मुझे बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। ये डिपार्टमेंट की डिग्निटी और प्रेस्टीज भी मेरे शोल्डर्स पे है। मैं नहीं चाहती कि कोई भी ऐसा सोचे कि मैं बायस्ड हूँ और मैं तुम्हें ज़्यादा प्रिविलेज देती हूँ क्योंकि तुम मेरी गर्लफ्रेंड हो। ये सच ना हो तो भी। मनाओ पूछती है मेरे से ज़्यादा तुम्हें लोग क्या सोचते हैं उसकी पड़ी है? गियो कहती है प्लीज़ अंडरस्टैंड करो ना, हम अभी कपल नहीं हैं पर हम एक दूसरे को लव कर सकते हैं। प्लीज़ मुझ पे भरोसा रखो, मेरे दिल पे भरोसा रखो। जब मेरी ड्यूटी ख़त्म हो जाएगी तो मैं प्रॉमिस करती हूँ कि मैं ओपनली तुम्हारी लवर बनूंगी। जब रनिंग इवेंट ख़त्म हो जाएगी तब मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनूंगी। मना मुस्कुराती है, प्रॉमिस?
ग्यो उसे पिंकी प्रॉमिस करती है। अगली सुबह फाइनली दरवाज़ा खुलता है और वो नीचे आते हैं। ग्यो कह रही होती है, क्या मैं नाम चेंज करके लाइम ग्रिल चिकन कर दूँ? मनाओ कहती है, नहीं ग्योजा विद चिकन फीलिंग। जॉम ऑय को अपने रूम में मूव करने में हेल्प कर रहा होता है। वो मनाओ और ग्यो को आते देखते हैं। ऑय पूछती है, तुम हमें हेल्प करने आई? मनाओ कहती है, हाँ आ, मैंने सुना कि तुम नए डोम में आ रही हो तो। जॉम कहता है, तुम हमें हेल्प करने आई स्टूडेंट यूनिफॉर्म में? हाँ? मनाओ कहती है, मैं मैं इसमें ही सो गई थी, फिर मैं लेट जागी तो मैं जल्दी में आ गई। वैसे तुम्हें इस सबसे क्या? जॉम उसे एक बॉक्स देता है और वो ऑय को मूव करने में हेल्प करते हैं। ग्यो घर पे आती है और उसे मनाओ से मैसेज आता है, मैं ऑय को हेल्प कर रही हूँ तो मुझे आने में थोड़ी देर लगेगी, ओके? ग्यो लिखती है, ओके। मनाओ के आते ही ग्यो पूछती है, तुम्हें इतना टाइम क्यों लगा? क्या तुम कपड़े बदलने गई थी? मनाओ अपने शूज़ निकाल के अंदर आती है और कहती है, पी ग्यो, मैंने अभी ही ऑय का रूम ले लिया है। ग्यो कहती है, क्या सच में? मनाओ कहती है, यही मेरा बेस्ट चांस है, तो मैं ऐसी अपॉर्चुनिटी को कैसे जाने दूँ? मैं आपसे बहुत क्लोज होना चाहती हूँ। और वो ग्यो को हग करती है। ग्यो अपने आप को छुड़ाती है और सोफ़ा पे बैठती है। मनाओ भी उसके पीछे आती है। ग्यो मनाओ को सिग्नेचर बुक देती है और कहती है, मैंने तुम्हारे लिए साइन कर ली है। मनाओ कहती है, क्या ये सिर्फ बुक में है? यहाँ पे भी साइन करो। वो अपने हार्ट पे पॉइंट करती है। ग्यो कहती है, बस तुम कितनी पागल हो। ग्यो बॉक्स वापस रखने जाती है और उतने में मनाओ उसके नज़दीक आ जाती है और जब ग्यो टर्न होती है तो वो किस करते हैं और मनाओ कहती है, अब ये नहीं हॉट होता। क्या आपको पता है कि लवर्स क्या करते हैं? इतना कह के मनाओ ग्यो को किस करती है। वारांग और तीदा ग्यो की डोर पे नॉक करते हैं। ग्यो, क्या तुम जाग रही हो? ग्यो, क्या तुम अंदर हो? ग्यो और मनाओ पैनिक करते हैं। मनाओ बाथरूम में छिप जाती है और ग्यो दरवाज़ा खोलने जाती है। तीदा कहती है, देखो तुम रूम में एक्चुअली हो। ग्यो पूछती है, क्या हुआ, यहाँ पे क्यों हो? तीदा कहती है, मैं पूरी रात तुम्हें कांटेक्ट नहीं कर सकी। ग्यो कहती है, आओ मेरी बैटरी ख़त्म हो गई थी, मैंने अभी चार्जिंग में लगाया। तीदा कहती है, हम तुम्हारे लिए वरीड है। ग्यो कहती है, सॉरी, कल रात मैं बहुत थक गई थी तो मैं जल्दी से सोने आ गई। वारांग तीदा को कहती है, तुम सिर्फ ओवर रिएक्ट कर रही थी, चलो तीदा, उसे परेशान करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वारांग टर्न होती है और देखती है कि मनाओ के शूज़ वहाँ पे हैं। तीदा कहती है, ठीक है हम जा रहे हैं, पर अगली बार हमें ऐसे वरी मत कराना। ग्यो कहती है, सॉरी और थैंक यू मेरे लिए वरी करने के लिए। उनके जाने के बाद मनाओ बाहर आती है और पूछती है कि हम कंटिन्यू करें? यूनिवर्सिटी पे एक सीनियर उन पे चिल्ला रहा होता है, तुम लोग लेट हो और ठीक से ड्रेस भी नहीं किया।
सीरियसली तुम लोग अपने जूनियर्स को क्या सिखाते हो? इतने केयरलेस क्यों हो? क्या तुम्हें अभी भी बैट चाहिए? हाँ, फर्स्ट ईयर्स खड़े हो जाओ। सब फर्स्ट ईयर्स खड़े होने जाते हैं। तब गियो अपना हाथ उठाती है, वो आगे आती है और कहती है, आपकी परमिशन के साथ क्या मैं कुछ कह सकती हूँ? सीनियर कहता है, श्योर, कोई एक्सक्यूज़ है बताओ। गियो कहती है, मुझे पता है कि हमारी फैकल्टी सोटस के अंडर ऑपरेट करती है ताकि हम अपने जूनियर्स का ध्यान रख सकें। हम ऐसा भी कह सकते हैं कि सोटस से हमें कंट्रोल और पावर मिलती है हमारे जूनियर्स पे। सीनियर्स चाहे जो भी कहें, जूनियर्स को रिस्पेक्टफुली उसे फॉलो करना होगा। पर आज हम सीनियर्स और जूनियर्स सबको लगता है कि अब टाइम आ गया है कुछ चेंज होने का। मैं नहीं कह रही कि सोटस अच्छा नहीं है, पर हर एक कॉइन की दो साइड्स होती हैं। अगर आप एक ओपन माइंड रखने को तैयार हैं तो मैं कंटिन्यू करूँगी। रित नॉड करता है। गियो कहती है, SOTUS stands for S seniority, तुम्हारे सीनियर्स को रिस्पेक्ट करना। जो पहले आते हैं वो सीनियर है, जो बाद में आते हैं वो जूनियर है, और जो साथ में आते हैं वो दोस्त है। बड़े होने से हमें ऑटोमेटिकली ज़्यादा राइट्स नहीं मिलते। जूनियर्स को भी फ्रीडम ऑफ थॉट और जजमेंट होना चाहिए ताकि वो उनके खुद के लिए डिसाइड कर सके कि वो क्या करे और क्या ना करें। अगर हम चाहते हैं कि जूनियर्स हमें रिस्पेक्ट करें तो हमें रिस्पेक्टेबली एक्ट करना होगा। रिस्पेक्ट और ऑनर म्यूचुअल होना चाहिए। ये सिर्फ जूनियर्स सीनियर्स को रिस्पेक्ट करते रहे इसके लिए ही नहीं है, ये सबके लिए है। हर किसी को एक दूसरे को रिस्पेक्ट करना चाहिए। नेक्स्ट आता है ओ, ऑर्डर, डिसिप्लिन में रहने का। सीनियर्स जूनियर्स को कहते हैं रूल्स फॉलो करने का, पर कितने तो सीनियर्स भी फॉलो नहीं करते, तो हम जूनियर्स को कैसे सिखा सकते हैं? हर जगह रूल्स होते हैं, सीनियर्स सिर्फ सजेस्ट कर सकते हैं और उन्हें पनिश करने का राइट नहीं होना चाहिए। ये जूनियर्स पे है कि उन्हें फॉलो करना है या नहीं। उसके बाद आता है टी, ट्रेडिशन, कस्टम्स और ट्रेडिशंस को फॉलो करना। मैं मानती हूँ कि ट्रेडिशंस जो जनरेशन से पास डाउन होते हैं वो इम्पोर्टेंट है, पर टाइम चेंज होता है, सोसाइटीज़ चेंज होती हैं। जो अच्छा है वो रख के, जो नहीं है उसे कैंसिल कर देना चाहिए। ये सब सोसाइटी के अकॉर्डिंग ही चेंज होना चाहिए। हम पुरानी चीज़ों को पकड़ के नहीं बैठ सकते, उसे रिप्लेस करने के लिए कुछ ज़्यादा अच्छा आना चाहिए। उसके बाद आता है U for unity, unity and being of one mind. मैं बिलीव करती हूँ कि हर एक इंसान को हक है उनके खुद के थॉट्स और उनके पर्सपेक्टिव्स का। जब उनके फ्रेंड्स डिपार्टमेंट एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं, जिन्हें पार्टिसिपेट नहीं करना उन्हें रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की ज़रूरत नहीं है।
एक लेसन पनिशमेंट के बिना भी सिखाया जा सकता है। और फाइनली एस स्पिरिट, हमारी एनर्जी, करेज और हार्ट को डिवोट करके हमारी सोसाइटी के लिए अच्छा करना। मुझे ये एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि स्पिरिट तो मैं अभी डेमोन्स्ट्रेट कर रही हूँ। मैंने आपसे पूछने की हिम्मत की, मैं जो सही है वो करने की हिम्मत रख रही हूँ। ये कह के जो जूनियर सीनियर्स को बताना चाहते हैं, और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि उन्होंने तो दिखा ही दिया है कि स्पिरिट क्या होता है। लास्टली, मुझे नहीं लगता कि किसी को किसी और के मिस्टेक्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए। जिसने गलत किया है वो अपने एक्शंस के लिए खुद ही रिस्पॉन्सिबल है। एक बार मैंने किसी और का ब्लेम लिया था, पर ये इसीलिए था क्योंकि मेरी वजह से ही वो हुआ था। इवन दो रियलिटी में मुझे मनाओ को ये फेस करने देना चाहिए था, पर मैं ये भी मानती हूँ कि किसी को रीज़न के बिना पनिश नहीं किया जा सकता और कोई जैसे चाहे वैसे पनिश नहीं कर सकता। मैं माफ़ी मांगना चाहती हूँ कि मैंने, मेरे फ्रेंड्स और मेरे सीनियर्स ने शायद जूनियर्स को ठीक से ट्रेन नहीं किया है, पर मैं चाहती हूँ कि आप हमारे जूनियर्स को एक्टिविटीज़ करते देखें। हमारे जूनियर्स शायद सबसे स्किल्ड नहीं हैं या सबसे बेस्ट भी नहीं हैं, पर वो पूरी मेहनत करते हैं। इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप अपने आप को रिकन्सिडर करें। ग्यो और उसके फ्रेंड्स लंच करने बैठे होते हैं। जिप कहती है, ये लाइन में नहीं रह सकते अगर तुम स्ट्रांग नहीं हो। वो सब एक्सपेल हो जाएंगे या शायद ड्रॉप आउट कर लेंगे। फिर उसके बाद सिर्फ तुम रहोगे ग्यो, पर सीनियर्स तो तुम्हें ज्वाइन करने ही नहीं देंगे क्योंकि तुम इतनी ज़िद्दी हो। और मैं पीड़ित तो कभी मुझसे बात ही नहीं करेंगे। सिया कहती है, ग्यो इसके बारे में तुम इतना मत सोचो, ये जिप जिप बकवास कर रही है उसे मत सुनो। जिप कहती है, यह अच्छा है कि उसने तुम्हें माफ़ कर दिया, ये तो तुम कुछ ज़्यादा ही बोल गई। वारांग कहती है, तुम्हारा लुक ऐसा था जैसे तुम्हें कुछ कहना हो। ग्यो कहती है, नॉट रियली, मैं तो सिर्फ अपने सामने देख रही थी। वारांग कहती है, अगर झूठ काम नहीं करता तो तुम्हें ट्राई करने की ज़रूरत नहीं है। तीदा उन्हें डिस्ट्रैक्ट करती है, क्या तुम मेरे लिए कुछ स्नैक्स ला सकते हो? और बाकी सबको वहाँ से डिस्ट्रैक्ट करके ले जाती हैं। ग्यो कहती है, मुझे तुम्हारे साथ कुछ क्लियर अप करना है। वारांग पूछती है, किसके बारे में? ग्यो कहती है, उस दिन क्या तुमने देखा था मैं और वो बेड पे थे? वारांग कहती है, हाँ। ग्यो कहती है, तुम्हें सच में लगता है कि हमारे बीच कुछ चल रहा है? वारांग कहती है, तुम ऐसे कडल कर रहे थे। ग्यो कहती है, और अगर मैं कहूँ कि उसके और मेरे बीच में कुछ नहीं है तो क्या तुम मुझे बिलीव करोगी? क्लिप भी मेरा ही फॉल्ट था, मैं उसके अगेंस्ट बायस नहीं थी। वारांग कहती है, तुम चाहती हो कि मैं मानूं कि तुम्हारे और उसके बीच में सीनियर और जूनियर के सिवाय कुछ भी नहीं है? ग्यो कहती है, अगर कोई मेरी बुराई कर रहा हो तो क्या तुम सिर्फ खड़ी रह के सुनती रहोगी?
वारांग कहती है, नहीं। ग्यो कहती है, देखा, तुम भी ये हैंडल नहीं कर सकती और तुम्हें पता है कि वो मुझे एक सीनियर से ज़्यादा समझती है, और अगर मैं कहूँ कि मुझे वो एक्चुअली में पसंद है तो, अगर मैं कहूँ कि ये रनिंग इवेंट के बाद मैं उसे डेट करने वाली हूँ, तब तुम क्या कहोगी? वारांग कहती है, ये तुम्हारा बिजनेस है, मेरा नहीं। गियो कहती है, हाँ तुम मेरी फ्रेंड हो, you know, मैं नहीं चाहती कि तुम ऐसा सोचो कि मैं काम और पर्सनल चीज़ों को मिक्स करती हूँ। मैं तुम्हारे लिए केयर करती हूँ क्योंकि तुम मेरी बहुत क्लोज फ्रेंड हो, तुम सब मेरे बेस्ट फ्रेंड्स हो, तुम्हें पता है। ये मैं शायद एक्सेप्ट नहीं कर सकती अगर तुम मुझे ऐसे देखोगी तो। वारांग खड़ी हो जाती है, शट अप, ऐसा मत कहो कि हम बेस्ट फ्रेंड्स हैं, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है। और वो चली जाती है। उनका बाकी का फ्रेंड ग्रुप बाहर वेट कर रहा होता है और तीदा नोट करती है कि वारांग उसकी बैग के बिना चली गई थी। ग्यो अपने रूम पे आती है, वो वारांग की बैग भी लेके आई होती है और वो जैसे वारांग की बैग रखती है उसमें से एक बॉल निकलता है। ग्यो बॉल को लेती है और देखती है कि उसके अंदर एक नोट है। वो नोट पढ़ती है, मुझे नहीं लगता कि मैं तुम्हारे साथ फ्रेंड्स बनना चाहती हूँ क्योंकि तुम्हारे साथ सिर्फ प्रॉब्लम्स और केओस आता है, पर शायद मुझे अभी रियलाइज़ हुआ है कि मैं तुम्हारी फ्रेंड क्यों नहीं बनना चाहती, क्योंकि कौन फ्रेंड बनना चाहता है उसके साथ जिसको वो लव करता है। Gyo, I love you, I love you, even though तुम्हारी वजह से ही मेरी नोटबुक फट गई थी। I love you even though तुम्हें मेरा नाम नहीं पता था, पर तुम्हारे जैसा कोई कुछ भी समझ सकता है, तुम ये सब नहीं समझोगी। सॉरी ग्यो, I am really sorry कि मैं अब तुम्हारी फ्रेंड होने का नाटक नहीं कर सकती। ग्यो और तीदा प्रीफेक्ट रूम में बैठे होते हैं। ग्यो पूछती है, तुम्हें कब से पता है? तीदा कहती है, बहुत टाइम से, पर उसने ये एडमिट सेमेस्टर के स्टार्टिंग में ही किया था। ग्यो कहती है, तो तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? तीदा कहती है, ऐसी चीज़ क्या उसे खुद नहीं बतानी चाहिए? तुम्हें तो पता है ये सब कैसा होता है, और मैं क्या कहूँ? वारांग जैसे तुम्हारा ध्यान रखती है, तुम पे हमेशा चेक करती है, वो इसलिए है कि वो नहीं चाहती कि तुम थक जाओ। पहले मैंने इसके बारे में कुछ ज़्यादा नहीं सोचा, फिर मनाओ आई और वारांग एक्ट आउट करने लगी, तो मैंने उसे डायरेक्टली पूछा और उसने मुझे बताया। ग्यो पूछती हैं, अब मैं क्या करूं? उसे मुझसे दूर रहना है क्योंकि जब पीप्लॉय ने मुझे रिजेक्ट किया था तब मैंने उसे कहा था कि मुझे डिस्टेंस चाहिए। तीदा कहती है, अगर वो पूछे तो बस कहो कि तुम्हें स्पेस चाहिए, तुम एक लव अफेयर को फोर्स नहीं कर सकती, राइट? इसके बारे में ज़्यादा मत सोचना, ठीक है? अभी के लिए अपना डिस्टेंस रखो, शायद चीज़ें अपने आप ठीक हो जाए। ग्यो अपनी स्कूटी की ओर जा रही होती है, तब लुक्तान उसे बुलाती है। लुक्तान दौड़ते दौड़ते उसके पास आती है और ग्यो कहती है, तुम स्टूडेंट यूनिफॉर्म में दौड़ नहीं सकती। लुक्तान कहती है, I am sorry, मुझे लगा कि मैं आपको कैच नहीं कर पाऊंगी, आ, मेरा नाम लुक्तान है, स्टूडेंट आईडी ई ई वन और मैं आपको रिपोर्ट कर रही हूँ। ग्यो को याद आता है कि वो लुक्तान को कैसे जानती है। वो पूछती है, रिपोर्ट? क्यों रिपोर्ट? मैंने फ़र्स्ट वीक पे ही तो तुम्हें कट आउट कर दिया था जब तुम सीनियर नहीं ढूंढ सकते। लुक्तान कहती है, पी क्यू आप अभी भी मुझ पर गुस्सा हो उस दिन को जो हुआ उसकी वजह से? I am really sorry, इसकी वजह से तो आपको रिपोर्ट करने के लिए मैं नहीं आ सकती थी। मुझे डर था कि आप अपने जूनियर की तरह से मुझे एक्सेप्ट नहीं करोगी। ग्यो कहती हैं, तो अब रिपोर्ट करो। लुक्तान कहती है, हाँ, मैं मिस कानोकॉन निवात, फैकल्टी ऑफ इंजीनियरिंग में फर्स्ट ईयर स्टूडेंट, मेरा निकनेम लुक्तान है, soon to be E sixty seven. ग्यो कहती है, ओके, अगर तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारी सीनियर बनूँ तो ठीक है। लुक्तान कहती है, थैंक यू पी ग्यो। ग्यो कहती है, मैं तुम्हें दूसरे सीनियर से इंट्रोड्यूस करूँगी। मनाओ और उसका फ्रेंड ग्रुप क्लासेस से बाहर आते हैं। वो लुक्तान को कॉल करने ही वाले होते हैं, तब वो देखते हैं कि लुक्तान और ग्यो साथ में बैठे हैं। वो सब पी ग्यो को ग्रीट करते हैं। ओए कहती है, तान तुम्हें कुछ खाने आना है? ग्यो कहती है, वेल मुझे स्टूडेंट काउंसिल के साथ कुछ चीज़ें क्लियर करनी होगी, बाय। ग्यो मनाओ की ओर देखे बिना चली जाती है। और लुक्तान को पूछती है, तुम पी क्यूज़र से क्या बात कर रही थी? लुक्तान कहती है, जस्ट जूनियर और मेंटोर के बीच में जो बात होती है। और कहती है, सच में वो तुम्हारी मेंटोर है? लुक्तान कहती है, हाँ चलो अब लेट हो रहा है। वो जा रहे होते हैं और तभी मनाओ को एक मैसेज आता है। वो कहती है, तुम लोग जाओ, मैं बाद में आती हूँ, और वो चली जाती है। मनाओ जिम पे जाती है और देखती है कि वारांग वहाँ पे है। वारांग कहती है, क्या तुम सरप्राइज्ड हो कि मैं हूँ? मनाओ कहती है, मुझे नहीं लगा था कि आप होंगे। वारांग कहती है, बाकी सबके जैसे तुमने मेंटरशिप के बारे में कुछ सोचा है? मुझे तो लगा कि क्यों के अलावा तुम्हें और कुछ नहीं चाहिए। मनाओ कहती है, वेल मुझे ये टाइम पे नहीं मिला, मुझे लगा कि मैं कट आउट हो जाऊंगी। वारांग कहती है, मैं भी यही करने का सोच रही थी, पर बाकी सब नहीं मानेंगे। वो अभी भी चाहते हैं कि एक फ्रेशमैन जिसने पूरी यूनिवर्सिटी का दिल जीत लिया था वो उनके साथ हो। अच्छा है ना कि तुम लोगों की फेवरेट हो। ग्यो कहती है, आपके सिवाय। वारांग कहती है, हाँ ये क्लियर है कि मुझे तुम पसंद नहीं, पर इसके बारे में मैं कुछ नहीं कर सकती, तो ये मुझे सिर्फ एक्सेप्ट करना होगा, क्योंकि थर्ड और फोर्थ ईयर सीनियर्स ने तुम्हें लाइन में एक्सेप्ट कर लिया है। बूम इवेंट के बाद एक स्टूडेंट मेंटोर डिनर होगा, मुझे अपना नंबर दो, मैं तुम्हारा आईडी ऐड कर दूंगी और तुम्हें ग्रुप चैट में इनवाइट कर लूँगी। मनाओ उसे अपना फ़ोन दे। फ़ोन रिटर्न करते हुए वारांग कहती है, अगर एक दिन ग्यो तुम्हारी वजह से अनहैप्पी होगी तो तुम्हें मेकअप करने का एक सेकंड चांस नहीं मिलेगा। मनाओ अपने डोम पे आई होती है और वो लुक्तान के बारे में सोच रही होती है। हम फ्लैशबैक देखते हैं जिसमें लुक्तान कह रही हूँ, मैंने तुम्हें बताया ना मुझे तुम पसंद हो मनाओ। मनाओ कहती है, मैंने तुम्हें भी बताया कि मुझे कोई और पसंद है। लुकतान कहती है, मुझे पता है, पर क्या मैं तुमसे क्लोज नहीं हो सकती? मैं नहीं चाहती कि तुम मेरी लाइफ से गायब हो जाओ। मैं तुम्हें लूज़ करना नहीं चाहती। क्या तुम मेरे साथ रह नहीं सकती? लुकतान रो रही होती है। मनाओ उसका टीयर वाइप करके कहती, I am sorry कि मैं तुम्हारी फीलिंग्स एक्सेप्ट नहीं कर सकती। मुझे पता है ये कैसा फील हो, पर अगर तुम चाहो तो हम अच्छे फ्रेंड्स बन सकते हैं। लुकतान कहती है, फ्रेंड्स फाइन है, और वो पिंकी प्रॉमिस करते हैं। प्रेजेंट में गियो आती है, क्या तुम सोने नहीं वाली? मनाओ कहती है, अभी नहीं, मैं कुछ सोच रही थी। गियो अपना लैपटॉप लेती है और कहती है, अगर तुम्हें नींद आ रही हो तो तुम सो जाओ, मुझे पहले थोड़ा काम करना है। मनाओ कहती है, इट्स फाइन, मैं तुम्हारे साथ सो जाऊंगी। गियो अपने ग्लासेस निकालती है और वो अपने शोल्डर ब्लेड्स को मसाज कर रही होती है। तब मनाओ कहती है, इधर आओ, मैं तुम्हें मसाज कर देती हूँ। थोड़ी देर के बाद गियो पूछती है, um, नाओ क्या तुम्हें क्या तुम्हें अपना मेंटोर मिला? मनाओ कहती है, पी वारांग ने मुझसे ऑलरेडी बात कर ली है। गियो पूछती है, वारांग तुम्हारी मेंटोर है? मनाओ कहती है, हाँ, मुझे आज ही पता चला। गियो पूछती है, तो उसने क्या कहा? मनाओ कहती है, उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि वो मेरी मेंटोर है और वो मुझे मेंटोर डिनर पे इनवाइट कर रही है, बस उतना ही। एनीवे, मैंने देखा कि तुम आज तान से बात कर रही थी, ये किसके बारे में था? गियो कहती है, वेल, हम सिर्फ बातें कर रहे थे, वो काफ़ी क्यूट है, तुम उससे क्लोज हो ना? मनाओ नॉड करती है। वो नोटिस करती है कि गियो ने उसका गियर नहीं पहना, तो वो पूछती है कि गियर कहाँ पे है? गियो कहती है, मैंने उसे उसके ओनर को रिटर्न कर दिया है, पर क्या तुम्हें नहीं जानना कि अब वो गियर कहाँ पे है? हम फ्लैशबैक देखते हैं जिसमें मनाओ फोंग से उसका गियर मांगती है। वो जानना चाहती है कि वो उसके गियर से मैच करता है या नहीं। फोंग कहता है, तुम पहले अपनी पढ़ाई पे फोकस करो ना। मनाओ पूछती है, बाय द वे आपका गियर कहाँ पे गया? फोंग कहता है, मैंने वो किसी को दिया है, I don't know, अभी तक तो मिसप्लेस भी हो चुका होगा। मनाओ उसे टीज़ करती है, जिसके साथ गियर होता है उसके साथ आपका हार्ट भी होता है, तो आपने उसे किसे दिया? प्रेजेंट में गियो कहती है, तुम एकदम शांत की हो गई, मैं तो सिर्फ तुम्हें टीज़ कर रही थी। मनाओ कहती है, आपका गियर जहाँ भी हो उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो अब मैटर नहीं करता, पर आपका दिल वो सिर्फ मेरे पास होना चाहिए। वो उनके क्लास में होते हैं। क्लास ख़त्म होता है और सब लोग अपनी बैग्स पैक करने लगते हैं। तीदा नोटिस करती है कि ग्यो अपनी बैग पैक नहीं कर रही। वो कहती है, ग्यो तुम क्या सोच रही हो? जैसे वारांग जा रही होती है, ग्यो उसे रोकती है। वारांग कहती है, तीदा मुझे अकेले रहना है। ग्यो उसके पीछे जा रही होती है, पर तीदा उसे रोकती है। आराम से। ग्यो अपना हाथ छुड़ा के उसके पीछे जाती है।
वारांग, अपनी प्रॉब्लम से भागना बंद करो और मुझसे ठीक से बात करो। वो उसका हाथ पकड़ती है, मुझसे ठीक से बात करो। वारांग अपना हाथ छुड़ाती है और इसमें उसकी बैग गिर जाती है। ग्यो कहती है, तुम्हें अभी भी लगता है कि हम फ्रेंड्स हैं? वारांग कहती है, मुझे कहना बंद करो कि मैं तुम्हारी फ्रेंड हूँ, मुझे नहीं बनना। अगर मैं कहूँ कि मुझे तुम्हारे लिए फ्रेंड से ज़्यादा फील होता है तो तब तुम क्या करोगी? हम्म, अब आंसर क्यों नहीं कर रही? तीदा उनके बीच में आती है, ये बहुत हुआ वारांग, अगर चीज़ें जैसी है वैसी रहने से तुम ओके नहीं हो तो तुम जाओ, ग्यो को मैं हैंडल कर लूँगी। ग्यो तीदा के शोल्डर पे रो रही होती है। सोई कहती है, वारांग गुस्से में है, ये हम सबके सोचने से ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, ऐसा लगता है कि एक ग्रुप टूट रहा है। ग्यो कहती है, मैं तो सिर्फ चाहती हूँ कि हम पहले जैसे साथ में रहें, खाना, ट्रैवल, पढ़ाई हम सब साथ में करें। जस्ट एक फ्रेंड मेंटेन करना इतना मुश्किल है, मेरा ही फ्रेंड बनना कितना मुश्किल है। तीदा कहती है, तुम जिसे चाहो उसे लव करने का तुम्हें हक है, सबके जैसे। ये दूसरों की राइट्स को रिस्पेक्ट करने के बारे में है। तुम डिसाइड करो कि तुम किसे लव करती हो और उसके साथ ही रहो। तुम्हें दुख होगा कि तुमने एक फ्रेंड लूज़ किया, पर ये तुम्हारा फॉल्ट नहीं है। और वारांग भी, बिलीव मी, एक दिन वो समझ जाएगी, वो वापस तुम्हारी फ्रेंड बन जाएगी। लाता कहती है, इट्स ऑल राइट, चाहे कुछ भी हो जाए, हम तुम्हारे साथ ही हैं। वो सब ग्यो को चीयर अप करने का ट्राई करते हैं और मनाओ ये सब बाहर से सुन रही होती है। लुक्तान क्लास में लेट आती है और वो अपने फ्रेंड से लाई करती है कि वो लेट उठी थी, पर रियलिटी में वो लाइब्रेरी में ग्यो को मिल के आई है। जॉम मनाओ को कहता है, लुक्तान आजकल अजीब नहीं लगती? या फिर लुक्तान लेट है क्योंकि उसे एक नया बॉयफ्रेंड मिल गया। क्लास ख़त्म होते ही लुक्तान चली जाती है। वो एक कमेंट करती है, लुक्तान आजकल अलग लग रही हैं, यूजुअली जब ना होती है तो इतनी जल्दी नहीं जाती। जॉम कहता है, ओए ये पॉसिबल है ना कि तुम किसी को लाइक करो और फिर बाद में लाइक ना करो। शायद वो किसी और को ज़्यादा पसंद करती है, वो जिसे लव करती है उसे किसी और के साथ देखने से तो अच्छा ही है। वारांग परेव और उसके फ्रेंड्स को ट्यूटर कर रही होती है। परेव उसे कैंडी देती है। वारांग कहती है, मुझे स्वीट्स नहीं पसंद। परेव कहती है, मुझे पता है, पर मैं सिर्फ आपको स्माइल करते देखना चाहती थी। मैं जब भी आपको देखती हूँ आप इतनी अपसेट लगती हो। अगर आपकी बॉडी को शुगर मिलती है तो आप खुश हो जाओगी। वारांग कहती है, मैं कैसी लगती हूँ उसके बारे में केयर करने से ज़्यादा तुम्हें ये प्रॉब्लम के बारे में केयर करना चाहिए। प्रांग के दूसरे फ्रेंड्स एक्सक्यूज़ बनाते हैं और वॉशरूम जाते हैं। वारांग प्रांग को आगे ट्यूटर करती है। वो कहती है, ये प्रॉब्लम कॉम्प्लेक्स है, पर अगर तुम कर सकती हो तो बाकी सारी प्रॉब्लम्स वो आसान हो जाएगी। प्रांग फ्लर्ट करती है, तो अगर मैं ये सॉल्व कर दूँ तो आप खुश हो जाओगे? वारांग नॉड करती है। प्रांग प्रॉब्लम सॉल्व करती है।
वारांग चेक करके कहती है रॉन्ग। प्रेंग पूछती है कैसे, और वारांग उसे बताती है कि कैसे रॉन्ग है। वो कहती है तुम्हारा फोकस कहाँ है? डॉम पे वापस आके मनाओ तुरंत ही बेड पे लेट जाती है। गियो उसे बेड पे से निकालने का ट्राई करती है, पर मनाओ उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और वो उसे अपने लैप में पुल कर लेती है। मनाओ कंप्लेन करती है, आपने मुझे कब से हक करने की परमिशन ही नहीं दी है। गियो कहती है मैंने अभी भी अग्री नहीं किया, ये तो क्लियर है कि मुझे फंसाया गया है। मनाओ कहती है चलो बीच पे चलते हैं। गियो कहती है क्यों एकदम से बीच पे जाना है? मनाओ कहती है क्योंकि आजकल आप स्ट्रेस्ड लगते हो, तो मैं चाहती हूँ कि आपके दिमाग को थोड़ा ब्रेक मिले। हम कल शाम को जा सकते हैं और संडे को वापस आ जाएंगे। गियो कहती है कल हमें गियर रनिंग रिहर्सल्स है, तुम क्या करोगी अगर पी प्योर अपॉइंटमेंट बनाए? मनाओ कहती है पर पी क्यों हेड सीनियर है, रिहर्सल शिफ्ट करना आपके लिए तो मुश्किल नहीं होगा। गियो कहती है तो मुझे पहले स्केड्यूल चेक करना होगा, पर मैं ये नहीं कह रही कि मैं जा सकती हूँ या नहीं, मैं बिज़ी हूँ। मनाओ अपने फ़ोन से गियो का फ़ोटो लेती है। गियो उसके हाथ से वो फ़ोन ले लेती है। हे, तुमने पूछे बिना पिक्चर क्यों लिया? मनाओ क्यूटली स्माइल करती है और इसके लिए गियो उसे पिंच करती है। याद रखो मेरे साथ मजाक मत करना। मनाओ उसे बुलाती है, क्या मैं आपको किस कर सकती हूँ? और वो मेकआउट करने लगते हैं। और यहाँ पे Love Senior का फिफ्थ एपिसोड ख़त्म होता है। मैं आप सबको थैंक करना चाहूँगी, आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा और उसमें एनकरेजिंग कमेंट्स भी सेंड की और आपने मुझे बताया कि आप मुझे भूल नहीं गए हैं। थैंक यू ये वीडियो देखने के लिए। ये वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको अगले वीडियो में मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय।